नमस्कार, मैं हूं दर्शंकर, न्यूज़ 22SCOPE की पूरी टीम इस वक्त यहां पर मौजूद है और हम दामोदर नदी पे हैं। आप देख सकते हैं भैरवी नदी का पानी rajrappa mandir ऊपर है, माँ के मंदिर की प्राचीर यहाँ से दिखाई दे रही है और ये भैरवी नदी की धार यहाँ गिर रही है और उसके ठीक बगल में हम मौजूद हैं। 22SCOPE की पूरी टीम मौजूद है। आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पे काफी अद्भुत मनोरम दृश्य है। हमारे साथ हमारे और भी सहयोगी हैं। मैं अपनी सहयोगी करिश्मा की तरफ माइक बढ़ाता हूं। करिश्मा, आप अपना अनुभव शेयर कीजिए और बाकी सबसे भी पूछिए कि वो कैसा महसूस कर रहे हैं।
जी, जाहिर सी बात है कि हमारे सहयोगी उदय ने आपको बताया कि इस वक्त हम दामोदर नदी में हैं। यहाँ पर हम छिन्नमस्तिका मंदिर पहुँचे थे। माता का दर्शन के बाद हमने सोचा कि आपको कुछ तस्वीरें यहाँ की दिखाएं कि आखिर यहाँ पर क्या क्या चीज़ है, क्या क्या जगह है जहाँ पर आप घूम सकते हैं। तो हमें ये जो जगह है ये काफ़ी पसंद आया। आप देख सकते हैं पीछे झरना है, तो कह सकते हैं कि राजधानी रांची से लगभग 80 किलोमीटर दूर rajrappa में छिन्नमस्तिका मंदिर है और आप ये समझ सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ का जो नज़ारा है वो काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी रोमांचक है। तो ज़रूर हमारे साथ हमारे सहयोगी भी मौजूद है, कई लोग हैं, पल्लवी हमारे साथ मौजूद है, हम इन्हीं से बात करेंगे कि कैसा लग रहा है, रांची से बाहर निकली है, rajrappa पहुंची है और ऐसा नज़ारा।
बहुत ही मनोरम दृश्य है और प्रकृति के साथ ऐसा दृश्य बहुत दिनों के बाद मुझे मिला है और बहुत ही मैं एंजॉय कर रही हूँ यहाँ पे माता का दर्शन के साथ साथ, और जो बोटिंग पे मैंने बहुत दिनों के बाद बैठा है, बहुत ही मज़ा आ रहा है मुझे तो।
क्या डर लग रहा है?
नहीं, डर तो थोड़ा बहुत तो लगता ही है जब बोट हिलता है तब, लेकिन अभी सब सारे लोग हम लोग बैठे हुए हैं और बोटिंग कर रहे हैं और इतने अच्छे झरना जो गिर रहा है, इतना अच्छा मनोरम दृश्य देख के मन खुश हो जा रहा है। मतलब प्रकृति के साथ इतना सारा टाइम स्पेंड करने का मन कर रहा है कि सच में मतलब प्रकृति के साथ आप टाइम स्पेंड करेंगे तो अपने सारे गमों को भूल सकते हैं।
हमारे साथ
और
तो जाहिर सी बात है कि इन्होंने कहा कि अगर आप प्रकृति से जुड़ते हैं तो सारे गम को आप भूल जाएंगे। फिलहाल हमारे साथ भी ऐसा हो रहा है, हम रांची से बिल्कुल दूर यहाँ पर शांत वातावरण में पहुँचे हैं और ज़रूर इस वक्त हमारे साथ बिट्टू भी मौजूद है जो सोशल मीडिया देखते हैं। हम इनसे बात करेंगे कैसा लग रहा है ऑफिस से बाहर निकलकर एक ऐसा जगह जहाँ पर आपको एक अलग सा वातावरण मिल रहा है।
बहुत ही अच्छा लग रहा है जो दामोदर नदी के अंदर में हम लोग आए हैं। यहाँ के खूबसूरती देखने के अजब ही एनर्जेटिक आदमी लग रहा है। जो ऑफिस में बनते थे एक सीमित लोग रहता था, यहाँ आने के बाद झरना के बीच में देखिए सामने आपको झरना कैसे पानी गिर रहा है, इसके खूबसूरती के छींटे हम लोग पे पड़ा। पूरा मेरा टीम उत्साहित और एनर्जेटिक होकर 22 स्कोप के बहुत ही जल्दी एक और बुलंदी हम लोग हासिल करेंगे।
तो जाहिर सी बात है कि तमाम चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ editor in chief Gangesh Gunjan ji भी मौजूद है, हम इनसे बात करेंगे क्योंकि इन्होंने कहा कि रोमांचक तो है लेकिन रोमांचक ज़्यादा उन लोगों के लिए भी है जिनको तैरना नहीं आता है और हमारे सर को तैरना नहीं आता है। तो सर आपने ये लाइन बड़ा अच्छा कहा कि रोमांचक तो है लेकिन ज़्यादा उन लोगों के लिए।
बिल्कुल, फिलहाल तो हम लोग पानी की बूंदों का आनंद ले रहे हैं, जो बिल्कुल भैरवी नदी से एक तरह से आशीर्वाद के रूप में हम लोगों को मिल रहा है। और इस भैरवी का महत्व बहुत है। माँ के चरण के नीचे से होकर गुजरती है, दामोदर नदी में आकर मिल रही है और ये जो बूंदें आके आपके ऊपर गिर रही हैं वो अपने आप में हम कह सकते हैं आशीर्वाद स्वरूप हैं जो आपके ऊपर आकर पानी की बूंदें गिर रही हैं। तो वो सब कुछ हम लोगों ने यहाँ पे देखा है। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि पहले भी हमने बताया है कि हम rajrappa को एक कंप्लीट पर्यटन स्थल के रूप में भी देख सकते हैं, जहाँ आस्था का केंद्र सबसे बड़ा है और बाकी चीज़ें भी उपलब्ध हैं पर्यटन के लिए। जो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, जो रोमांच है वो भी यहाँ पर है, जो प्राकृतिक नज़ारे हैं वो भी यहाँ पर है। और अगर आप कुछ दिनों के लिए आप शांति के साथ जंगल में रहना चाहते हैं तो वो भी यहाँ मौजूद है। तो rajrappa को सिर्फ माता के स्थान के रूप में जाना जाता है अभी तक। मुझे लगता है इसके दूसरे पहलुओं को भी लोग जानें तो इसके प्रति आकर्षण और बढ़ेगा। जो कुछ दिन यहाँ लोग गुजारेंगे और ये यहाँ के पर्यटन क्षेत्र के लिए भी अच्छा होगा। तो फ़िलहाल तो ये है कि आप यहाँ आएँ, माँ के दर्शन करें और साथ में यहाँ पर और भी जो चीज़ें हैं उसका पूरा आनंद लें।
तो इस वक्त हमारे साथ मदन जी भी मौजूद है, उनसे भी बात करते हैं। काफी चुप चुप है, डर लग रहा है क्या?
डर तो लग रहा है, जब से मैंने सुना कि 15 से 20 फीट इस नदी की गहराई है तो सच में मुझे भी तैरना नहीं आता, लेकिन सबका हौसला बढ़ाने के लिए चुप बैठा था। <laughs> तो लेकिन काफ़ी अलग रहा। कई बार मुझे यहाँ आने का मौका मिला था, लेकिन इस पहलू को हम सच में नहीं देख पाए थे, जो इतनी खूबसूरत ये जगह है, पहाड़ों के बीच में इतनी गहराई, और ये यहाँ पर बोटिंग की भी व्यवस्था है। तो ये तो जानते हैं कि झारखंड में प्रकृति ने कई चीज़ें दी है, लेकिन उसकी खूबसूरती को निखारने की ज़रूरत है। लेकिन अब धीरे धीरे लोगों का ध्यान ज़रूर इस ओर बढ़ा है, तो आज हम लोग भी पहुँचे हैं। और जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, rajrappa माँ के दर्शन के लिए, माँ का आशीर्वाद पाने के लिए तो ज़रूर आएँ, लेकिन उसके बाद इस पहलू को भी देखें और आनंद उठाकर जाएं, दूसरे को भी बताएं कि अगर rajrappa वो आएँ तो इस बोटिंग को भी करें। दामोदर नदी में जो है वो देखें कि कितनी खूबसूरत चट्टानें हैं, पानी है, गहराई है, और नाव का तो अलग ही मज़ा है। जब आप नाव पर चलते हैं तो फिर उसका जो आनंद है वो आपको यहाँ पर देखने को, सुनने को मिलेगा।
तो जाहिर सी बात है कि न्यूज़ 22 की टीम बोटिंग तो कर ली है, दामोदर नदी में नाव की सवारी कर ली है और आपने सुना कि बाइस्कोप के तमाम जो सहयोगी है, तमाम जो कर्मी है, उनका स्पष्ट रूप से कहना है कि अनुभव काफ़ी बेहतरीन रहा, क्योंकि इससे पहले हम लोग रांची में ही रहा करते थे, लेकिन आज ऐसा प्लान बना कि हम लोग दामोदर नदी आए, घूमे और अनुभव भी आपसे साझा करें। तो आप भी ज़रूर आए दामोदर नदी और यहाँ की खूबसूरती के साथ ज़रूर एक बार आप लोग कोशिश कर सकते हैं, अगर जो आप अगल बगल है ज़रूर आए और ज़रूर ये जो नाव है इसमें आप बैठकर ज़रूर शेयर करें। फिलहाल मुझे दी इजाज़त, नमस्कार।